जय महाराष्ट्र. मी रुजुता लुकतुके. Rajmantra या तुमच्या लोकप्रिय कार्यक्रमामध्ये पुन्हा एकदा तुमचं स्वागत. हा असा कार्यक्रम आहे जिथे वर्तवलेलं भविष्य शंभर टक्के खरं उतरत असतं आणि आत्तापर्यंत आणि दोन हजार सोळामध्ये आपण हे पाहिलंच आहे. पुन्हा एकदा Pandit Rajkumar sharma आपल्याबरोबर आज आलेले आहेत स्टुडिओमध्ये. त्यांचं सगळ्यात आधी स्वागत करते. पंडित जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका शो में. और मैंने तो कह ही दिया है कि शो में जो भविष्यवाणी होती है वो शत प्रतिशत खरी उतरती है, जिसका प्रत्यय इससे पहले भी हम ले चुके हैं.
जी।
नए साल की शुरुआत करने जा रहे हैं. नए साल का आज का दूसरा, अ, हमारा शो है और, अ, काफ़ी कुछ राजकीय विषय है जिनके बारे में आपसे जानना चाहेंगे.
शो है, बिल्कुल। <clears throat> बिल्कुल सही कहा आपने। और सबसे पहले तो उन दर्शकों का मैं अभिनंदन करता हूं कि जिन्होंने भारी तादाद में इस शो को प्रेम किया, श्रद्धा दिखाई और जिस तरह लोगों का प्यार, अ, हमें मिला है फ़ोन के माध्यम से, व्हाट्सएप के माध्यम से और, अ, ईमेल के माध्यम से, लोग यहाँ पे हमारे क-, चैनल पे भी हज़ारों की तादाद में फ़ोन करते हैं, उसके लिए मैं उन सबका अभिनंदन और शुक्रिया करता हूँ कि आप लोग ऐसे ही इस शो के साथ जुड़े रहें। हमारा समय ज़रूर बदल गया है, तो उस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें और अपने साथ वाले लोग जो इस शो को प्रेम से देखते हैं उनकी तक, तक भी ये समय पहुंचाएं कि भाई साढ़े सात बजे शुरू होना शुरू हो गया।
जी हाँ, बिल्कुल बिल्कुल.
जी
और हमने भी, हम भी राज Jai Maharashtra की तरफ से एक आह्वान करते आ रहे हैं कि शो अब आठ बजे नहीं साढ़े सात बजे होगा हर शनिवार को.
बिल्कुल।
पंडित जी, अब क्योंकि हम अब हमारे विषयों की तरफ मुड़ते हैं, बहुत सारे विषय हैं जिनके बारे में आपसे जानना चाहेंगे, क्योंकि दो हज़ार सत्रह की शुरुआत ही कुछ ऐसे ढंग से हुई है, कुछ दो हज़ार सोलह के किस्से हैं जो अभी भी हमें सता रहे हैं और उनके बारे में आपसे जानना है, जिसमें कि पहला है समाजवादी पार्टी, जो उनका गृह कलह कहा जा रहा है, वो जो है वो मिटने का नाम नहीं ले रहा है.
जी।
जनवरी महीना नए साल का शुरू हुआ है, क्या इस साल में आप देखते हो कि यादव है वो वापस एक साथ आएंगे? क्या होगा उत्तर प्रदेश में?
देखिए, <clears throat> एक तारीख को जो हमने कार्यक्रम किया, जो जिसका, अ, रीटेलीकास्ट हुआ, मतलब उस दिन इकतीस को नहीं हुआ था, तो उस टेलीकास्ट में हमने कहा था कि ये कला जो है वो ऐसी की ऐसी रहेगी। और छः महीने पहले जब अमर सिंह ने, अ, समाजवादी पार्टी में प्रवेश किया था, उस, उन दिनों भी हमने ये भविष्यवाणी की थी कि अमर सिंह एक एसेट नहीं, एक लायबिलिटी के रूप में इस पार्टी में आएंगे, और वो सिद्ध हो गया। कहीं ना कहीं आजम खान और अमर सिंह की आपसी, आपसी वैर, वो मुलायम सिंह और उनके पुत्र अखिलेश के ऊपर भी उसका असर हो गया।
अगर आज की परिस्थिति, आज का घटनाक्रम देखा जाए तो समाजवादी पार्टी, जैसे मैंने पहले बोल, बोला था, टूटती हुई नजर आती है। कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी को इस कलह का, इस समस्या का, इस तरह के वाद विवाद का भारी नुकसान उठाना पड़ सकता है। अखिलेश को लोग पसंद करने लग गए थे। कहीं ना कहीं अखिलेश की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं तो केतु की महादशा में राहु चल रहा है।
हम्म,
एक जुलाई 1973 लखनऊ में उनका जन्म हुआ है। जब केतु की महादशा में राहु चल रहा है, केतु ने उनको मुख्यमंत्री बनाया। डेफिनेटली एक बात ध्यान से सुन लीजिए, मैं तो नेताजी से भी आह्वान करता हूं, मुलायम सिंह जी से भी, कि केतु के बाद उनकी शुक्र की महादशा शुरू होती है। ए अखिलेश सिंह जो हैं, अखिलेश सिंह यादव, यादव वो एक ऐसे व्यक्ति हैं, उनकी ऐसी कुंडली है कि शुक्र की महादशा में वो चीफ मिनिस्टर तो बन ही चुके हैं, उनकी दौड़ दिल्ली की प्राइम मिनिस्टर की गद्दी या होम मिनिस्टर की गद्दी तक भी जाती हुई दिखाई देती है।
हम्म,
उनका भविष्य उज्जवल है, मगर इस लड़ाई से उनको कुछ नहीं मिलने वाला। इस लड़ाई से भारतीय जनता पार्टी या बीएसपी, बहुजन समाजवादी पार्टी, इन दोनों को डेफिनेटली इसका भरपूर फायदा होता हुआ दिखाई देता है।
लेकिन पंडित जी एक सवाल ये है कि समाजवादी पार्टी बिखर गई है, यहाँ तक ठीक है, लेकिन समाजवादी पार्टी रहेगी। अब सवाल ये है कि उस, उसके ऊपर किसका वर्चस्व आपको दिखता है? अखिलेश गुट का दिखता है या मुलायम गुट का दिखता है? और ज्यादा अगर स्पष्टता से पूछे तो साइकिल किसके पास रहेगी?
बहुत बड़ी बात कही आपने, बहुत सुंदर सवाल किया और मैं अभिनंदन करता हूं, क्योंकि इस वक्त हर रोज मीडिया में साठ फीसदी स्टोरी यही चल रही है कि पिता के पास रहेगी या पुत्र के पास रहेगी, साइकिल किसके पास रहेगी।
जी हाँ।
जो भी इस वक्त वातावरण बना हुआ है समाजवादी पार्टी का, इस बात में कोई दो राय नहीं कि अखिलेश जो हैं इस युद्ध में विजयी होंगे और नेताजी जो हैं वो सहर्ष अपने प्यार से, अपनी श्रद्धा से आप अपने पुत्र के साथ खड़े होते हुए दिखाई देंगे और कहीं ना कहीं आगे आने वाले दिनों में अमर सिंह जो हैं वो इस पार्टी से बाहर जाते हुए दिखाई देंगे। ऐसा मुझे अमर सिंह की कुंडली से और नेताजी की कुंडली से, अखिलेश की कुंडली से, समाजवादी पार्टी के शपथ मतलब जब स्थापना दिवस हुई उस कुंडली से प्रतीत होता है कि कहीं ना कहीं अमर सिंह जो हैं इस झगड़े की वजह से कह लीजिए या इस विवाद की वजह से कह लीजिए या उनकी अपनी ग्रह दशा की चाल कह लीजिए, वो समाजवादी पार्टी से बाहर होते हुए दिखाई देते हैं।
हम्म।
ये पिता पुत्र एक बार फिर एक ही स्टेज के ऊपर से समाजवादी पार्टी का संचालन करेंगे। But at this moment in this election, इस इलेक्शन में साइकिल पुत्र के पास रहेगी, अखिलेश के पास रहेगी, साफ साफ नजर आता है। और उस साइकिल पे बैठकर वो अच्छा काम भी कर पाएंगे, ये भी बात सच्ची है, क्योंकि कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश की पब्लिक जो है वो उनको बहुत प्रेम करने लग गई है। ये विवाद की वजह से 30 से 35 परसेंट जो समाजवादी पार्टी का वोटर है वो बंट गया है। गरीब आदमी हो या अमीर हो, मगर एजुकेटेड आदमी एक बात सोच, सोचने लग जाता है कि मैंने तो इनको सत्ता सुख के कारण दी थी कि मुझे सुख मिलेगा, ये ये जब खुद ही सुखी नहीं है तो मुझे क्या सुखी करेंगे। ये एक बहुत बड़ा सवाल उनके सामने खड़ा हो जाता है। इसलिए ये कलह अभी भी, एक बात ध्यान रखिए, ये डेट मैं बोलने वाला हूं आपको, ये कलह 16 तारीख के बाद में सुलझेगी।
हम्म हम्म।
16, ये जो 16 आ रही है, 16 जनवरी जो आ रही है उसके बाद सुलझेगी, मगर तब तक बहुत कुछ बिगड़ चुका होगा।
सोलह जनवरी जो आ रहा है।
इसलिए मेरा, मेरी तो सलाह यही है कि अभी ये संभल जाएं तो बहुत अच्छा है, मगर संभलते हुए दिखाई नहीं देते। ग्रह दशा बहुत ही भयानक रूप लेती हुई दिखाई दे रही है, जिसका सीधा सीधा फायदा बहन मायावती और भारतीय जनता पार्टी को मिलता दिखाई देता है।
तो पंडित जी, आपने कहा मैंने सवाल अच्छा पूछा, लेकिन आपने जवाब बहुत बढ़िया दिया है। <laughs> और आपने ये भी कह दिया है कि आगे चलकर आने वाले दिनों में पिता पुत्र एक होते आपको दिखते हैं।
<laughs> चलिए अच्छा है, धन्यवाद। बिल्कुल, नो डाउट एट ऑल।
बिल्कुल बिल्कुल। पंडित जी, आगे के आ, आगे का सवाल है वहाँ रुख करते हैं, इसलिए क्योंकि आज हमें ब्रेक भी लेना है शो में, तो ब्रेक से पहले एक सवाल है वो नरेंद्र मोदी और BJP के ऊपर है, क्योंकि 2017 जो साल है वो इलेक्शंस का साल है, राज्यों में चुनाव है।
वाह। हम्म।
यहाँ अगर हम, जी हाँ, पांच राज्यों में चुनाव है, और अगर Maharashtra में देखें तो BMC election कोई कम नहीं है।
पांच राज्यों में चुनाव है, बहुत बड़ा, बहुत बड़ा, एक छोटी स्टेट से बड़ा।
जी हाँ बिल्कुल।
जी बिल्कुल। हम्म
और आज जो स्थिति है, सब पार्टियां अपनी अपनी तैयारी में जुट गई है कि चुनाव की तैयारी कैसे करनी है।
हम्म
BJP की जो मीटिंग है वो संबोधित कर रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो बताइए तैयारी कैसी चल रही है, कैसी चलेंगी?
जी। देखिए, मैं तो जन्म तारीख के ऊपर निर्भर करता हूं और उस डेट ऑफ बर्थ के ऊपर ये बताता हूं कि भाई ये परीक्षा में पास होगा या फेल होगा, या फिर इनकी परिस्थिति डामाडोल होगी या कहां पे जाएंगे।
वाकई।
तो मित्रों, नरेंद्र मोदी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं, भारतीय जनता पार्टी की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं, तो वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि से निकलता हुआ शनि 26 तारीख को कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को कहीं ना कहीं लाभ भी देता हुआ दिखाई देता है।
हम्म
उनकी रणनीति, उनकी कार्यशैली में एक अच्छा प्रभाव नजर आता हुआ दिखाई देगा। ठीक है, दो महीने के डिमोनेटाइजेशन के बाद में लोगों में एक निराशा बनी हुई थी, आज भी अंदर से वो बनी हुई है, मगर कहीं ना कहीं उसका असर मैं पिछले कार्यक्रम में बोल चुका हूं कि 30 से 40 प्रतिशत उस पॉपुलैरिटी में कमी आती हुई दिखाई देगी। मगर 26 एक के बाद, क्योंकि शनि धनु राशि में चला जाएगा।
हम्म हम्म
भारतीय जनता पार्टी के लिए वापस अच्छे, दुनिया के लिए अच्छे दिन, देश के लिए अच्छे दिन लाने का प्रयत्न करते हैं, मगर भारतीय जनता पार्टी जो दो से ढाई महीने के डिप्रेशन में थी उससे बाहर निकलती हुई दिखाई देती है और कहीं ना कहीं फिर आगे आकर ऐसा समझ लें कि वो आप, उनकी गलती थी या उन, उनका अच्छा कदम था, ये तो दुनिया ही तय करेगी और लोग ही तय करेंगे। कोशिश करेंगे कि भारतीय जनता पार्टी को डेफिनेटली कहीं ना कहीं 10 से 15 परसेंट उस डिमोनेटाइजेशन का या उनके फैसलों से जो उनको डिसेंडिंग मिली थी उसमें 10 से 15 परसेंट रिकवरी होती हुई दिखाती, दिखाई देती है। मगर उत्तर प्रदेश में मैं आज भी opinion poll के साथ सहमत नहीं हूं।
हम्म। वो opinion poll तो एक संस्था ने किया हुआ है जो हमारे सामने आया हुआ है अभी या।
जो भी है, भारतीय जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश में जो भारतीय जनता पार्टी या इस वक्त चुनाव आयोग ने या सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला सुनाया है कि जातिवाद के ऊपर इलेक्शन नहीं लड़ा जाएगा, एक तो उसका, एक डिमोनेटाइजेशन का, दूसरा आम आदमी जो समस्याओं से गुजरा है दो से ढाई महीनों में उसका, ये तीन बुरे असर भारतीय जनता पार्टी के ऊपर पड़ेंगे जिससे उनको तकलीफ भी हो सकती है।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मगर एक बहुत बड़ा सवाल है कि भारतीय जनता पार्टी ने बजट जो है वो इलेक्शन से पहले घोषित करने का फैसला किया है।
जी हाँ, और एक फरवरी को इले- होने वाला भी है जो बजट सेशन है और बजट भी होगा एक फरवरी को।
एक सवाल, बहुत बड़ा सवाल है जी, हमने इसको लेना भी है उसको।
अब हम्म, बिल्कुल बिल्कुल
हाँ।
बिल्कुल, उसके बारे में चर्चा करेंगे। आने वाले कुछ महीनों तक चलता रहेगा कि इलेक्शन क्या क्या गुल खिलाता है, क्या क्या रंग दिखाता है, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। अ, वेळ झाली आहे सध्या एक छोटासा ब्रेक घेण्याची। एक ब्रेक घेऊन लगेच परत येतोय। पाहत रहा Rajmantra.